हेलो एवरीवन, ये the study गुरु और मैं हूं अनिल कुमार। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो ए एस आर बी में वैकेंसी निकली है, किसकी वैकेंसी निकली है, जो वैकेंसी निकली है ए ओ की, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर की एंड एफ एंड ए ओ की, फाइनेंस एंड अकाउंट ऑफिसर की, उसमें सैलरी कितनी रहेगी और उसमें डी ए जो आपकी डिडक्शंस क्या क्या होंगी, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ, मेरे पास एक सैलरी भी, सैलरी स्लिप भी है जो आपको साइड में दिख रही होगी, तो आप इस, इसे देख के अंदाज़ा भी लगा सकते हो कि आपकी जो अगर यहाँ पे आपका सिलेक्शन होता है तो आपकी सैलरी स्लिप किस तरह की आएगी। ठीक है जी। और सबसे पहले कहीं पे भी आपकी, आपका सिलेक्शन होता है तो सबसे पहले आपकी बेसिक पे होती है। इसमें जो बेसिक पे, पे है वो लेवल टेन की है, और लेवल टेन की बेसिक पे क्या होती है, लेवल टेन की बेसिक पे होती है आपकी छप्पन हज़ार सौ। आज के दिन जो सेवन्थ पे मैट्रिक्स है, सेवन्थ पे कमीशन आया था, जो उसमें मैट्रिक्स है, उसमें आपका जो बेसिक पे रहेगा वो रहेगा छप्पन हज़ार सौ। उसके बाद जो डीए है, आज के दिन डीए आपका ट्वेंटी एट परसेंट है। ट्वेंटी एट परसेंट अगर आप बड़ी सिटी में रहते तो आपका मतलब डीए इतना रहेगा। तो अगर हम इस पर ट्वेंटी एट परसेंट काउंट करते हैं तो आपका पंद्रह हज़ार सात सौ आठ आपका डीए आता है। फिर H R A, H R A आपका बढ़ा के सत्ताईस परसेंट हो गया है, पच्चीस परसेंट से बढ़ा, जो चौबीस परसेंट से बढ़ा के सत्ताईस परसेंट हो गया। पहले आठ सोलह चौबीस था तो वो बढ़ा के नौ अठारह सत्ताईस कर दिया गया है। ठीक है जी। तो ये आपका एच आर ए होगा, हाउस रेंट अलाउंस होगा। डियरनेस अलाउंस, महंगाई जैसे जैसे महंगाई बढ़ेगी ये भी बढ़ता रहेगा। मान लो कल को आ, आपका जब सिलेक्शन होता है तो मान लो इसमें चले जाते हैं चार, चार महीने और चले जाते हैं, तो ये डी ए बढ़ के अराउंड थर्टी वन परसेंट या उससे भी ज़्यादा चला जाएगा, आपकी सैलरी थोड़ी सी और भी हाई पे चली जाएगी। ठीक है जी। उसके बाद आता है हमारे पास ट्रांसपोर्ट अलाउंस। ट्रांसपोर्ट अलाउंस है जैसे मतलब आपको इधर उधर जाने के लिए अब ट्रांसपोर्ट की जो ज़रूरत पड़ेगी उसके लिए आपको आठ हज़ार रुपये मतलब मैंने माने हैं, यहाँ पे आपको ज़्यादा दिख रहे होंगे, तो आठ हज़ार रुपये से ज़्यादा आपको इसके भी मिल जाएंगे ट्रांसपोर्ट अलाउंस के। तो आपकी जो ग्रॉस सैलरी बनेगी वो नाइन्टी फोर थाउजेंड बनेगी। नाइन्टी फोर थाउजेंड मतलब पचानवे हज़ार के मान के चलो भाई, ninety four nine double five का मतलब पचानवे हज़ार आपकी ग्रॉस यहाँ पे बने, बन रही है। ठीक है जी। इसमें से डिडक्शन आपकी क्या होंगी, पहले सी जी एच एस की डिडक्शन होगी छः सौ पचास की, फिर इनकम टैक्स आपका कट जाएगा सात हज़ार के आसपास। अगर आप थोड़े से थोड़े से भी समझदार हैं तो आप जैसे और ऐड कर करा सकते हैं अपने ए टी सी की और अदर इस तरह की डिडक्शन पॉलिसीज़ वगैरह लेके, तो ये इनकम टैक्स थोड़ा सा कम हो जाएगा। ठीक है जी। फिर आपका जो न्यू पेंशन स्कीम होता है, एन पी एस होता है, उसके उसके पैसे कटेंगे सात हज़ार से थोड़े से ज़्यादा। ये तो चलो कटने ही है, पेंशन का है। ठीक है जी। तो ये जो डिडक्शन आपकी चौदह हज़ार है, अगर हम ये वाली डिडक्शन यहाँ माइनस कर देंगे भाई, जो आपकी ग्रोस सैलरी में से अगर आपकी हम डिडक्शंस कर माइनस कर देंगे, जो जो डिडक्शंस हैं यहाँ पे चौदह हज़ार छः सौ पचास के आसपास, तो ये इसमें से मतलब ये मान लो आपकी अस्सी हज़ार प्लस आपकी इन हैंड सैलरी हो जाएगी। अब ये मैंने खाली बेस, बिल्कुल बेसिक बताया कि बिल्कुल अगर आप बेसिक पे जाओगे तो आपको, आप कुछ भी नहीं करते हो, आप खाली ऑफिस जाते हो, आके आपने कुछ एक भी पैसे की आ, क्लेम नहीं किया। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, इसके अलावा आप कुछ और चीज़ें क्लेम कर सकते हो, जैसे वो इसके अलावा ना बहुत सी चीज़ें और होती है जिनके पैसे आपको रिफंड में मिल जाते हैं। वो क्या वो क्या होते हैं, जैसे आप चश्मा लेके आए उसके पैसे मिल जाएंगे, आपने स्किन डिजीज़ के लिए कुछ कराया या फिर किसी भी बीमारी के लिए कुछ कराया उसके पैसे मिल जाएंगे। वैसे तो इनका जो होता है मेडिकल इंडोर ही होता है ना, तो वो इंडोर की फैसिलिटी मिल मिल जाती है और दवाई वगैरह फ्री में मिल जाती है, तो वो भी टेंशन ख़त्म हो जाती है। इसके अलावा आपने अगर इंटरनेट वगैरह लगा रखा उसका उसके पैसे मिल जाएंगे, मैगजीन वगैरह लेते हो उसके लिए, टूर वगैरह के लिए जाते हो, स्टडी वगैरह के लिए जाते हो, तो वो फैसिलिटीज़ आपको इनके अलावा मिल मिलती हैं। तो ये तो अगर आप जैसे बे, बेसिक पे, और ये तो आपकी सैलरी में आएगा ही आएगा जुड़ के, आप खाली ऑफिस गए घर आए, उसके उसके बाद आपने कुछ एक पैसे की भी मतलब अकाउंट सेक्शन में जाके अपनी डिडक्शंस नहीं दी कि मैंने आ, ये ये परचेज़ किया था, मान लो मैंने लैपटॉप परचेज़ किया था, ये चीज़ परचेज़ की थी, उसमें जैसे मान लो मोबाइल परचेज़ करते हो तो उसमें थोड़ा सा बेनिफिट मिल जाता है, उसमें जितनी भी वो डिडक्शन देंगे, आपने चश्मा लिया उसमें उसमें मिल उसमें मिल जाएगा, कोई दो मेडिसिन वगैरह लिए उसमें मिल जाएगा, और एजुकेशन के लिए जाते हो मैग, मैगजीन वगैरह न्यूज़पेपर वगैरह इनके पैसे मिल जाएंगे, टावल्स वगैरह के पैसे मिल जाएंगे, और ब्रीफ केस वगैरह के नाम पे मिल जाएंगे। तो इस तरह से बहुत सी चीज़ें और होती हैं जो आपको मिल जाएंगी। तो आप जिनको आप, आप वो कब मिलेंगी, जब आप उनको क्लेम करोगे तब मिलेगी। वो वो इस तरह से नहीं है कि सैलरी में जुड़ के तब आई। <clears throat> और कुछ ऐसा होता है जैसे मान लो कुछ आपके पैसे ज़्यादा कट रहे हैं, कहीं पे ज़्यादा कट रहे हैं, तो बाद में वो एरियर के नाम पे जुड़ के आ जाते हैं। तो यहाँ पे आपने मान लो किसी यूनियन वगैरह का सब्सक्रिप्शन ले रखा होता तो उसके उसके अलग से कट जाते सौ पचास रुपये जितने जितने भी उनके कटने होते थे, नहीं ले रखा तो उसका नहीं नहीं कटे। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो, हम उनको भी डिस्कस कर सकते हैं। Thanks, have nice day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।